सभी किसान साथियों को हमारा नमस्कार। किसान भाइयों, आप सभी का हमारे YouTube channel में बहुत बहुत स्वागत है। किसान भाइयों, आज मैं आ पहुंचा हूं Palwal Haryana के अंदर में एक गांव पड़ता है औरंगाबाद में। मैं इधर से निकल रहा था तो हमारे एक किसान भाई हैं जो गन्ने की खेती बहुत लंबे स्तर पे करते हैं, बहुत बड़ी खेती करते हैं गन्ने की। तो यहाँ पे मैंने वीडर चलते हुए देखा, बहुत ज़बरदस्त तरीके का मुझे वीडर लगा। वैसे मैं वीडर की भी वीडियो किया हूँ, बहुत सारी आप तक पहुँचाया हूँ और मैं खुद भी एक किसान हूँ। किसान भी हूँ, आपको पता है। तो मैंने सोचा कि इसके बारे में सर से जानकारी ली जाए कि गन्ने में कैसा काम करता है, करता है या नहीं करता है, तो सर से सारी जा-, जानकारी लेंगे। जानकारी लेने से पहले इनका एक छोटा सा परिचय जानेंगे। तो नमस्कार सर, सामने से जो हमारे व्यूवर्स हमको और आपको देख रहे हैं उनको एक अपना छोटा सा परिचय दीजिए, अपने गांव का नाम बताइए, अपना, अपना नाम बताइए।
पहले तो जी सबके राम राम है।
जी।
और जी मेरा नाम सुरेंद्र है और गांव औरंगाबाद है, ज़िला Palwal है और राज्य Haryana है।
जी। जी। जी।
और हम बहुत लंबे समय से गन्ने की खेती कर रहे हैं, करीब बीस एकड़ की करीब हमारे पास गन्ना रहता है हर साल।
जी। जी, जी।
Palwal हमारी शुगर मिल है।
जी।
तो पहले हम बहुत परेशान है या लेबर के बात, एक तो लेबर टाइम पे ना मिले और खर्चा बहुत ज़्यादा, अब करीब करीब एक एकड़ में चार हज़ार रुपये की आ जाए एक एकड़ में।
जी। जी। एक एकड़ में। जी।
फिर हम एक सात साल पहले एक रोटरी लेके आए थे होंडा की, तो वो अभी घर पड़ी है, कामयाब नहीं हुई।
जी। जी।
फिर ये भाई आए एक बार हमारे पास, हम देखने गए Palwal Railway station के पास इनकी एजेंसी है, तो हम Palwal से, तो हमने इनसे जानकारी मांगी, तो हम भी ये सोच रहे पहले की तरह होगी, तो इन्होंने कहा भाई साहब हम आपको पहले डेमो दिखाएंगे जब आप लेना।
अच्छा। अच्छा। Palwal से लिया है? अच्छा। जी।
तो फिर ये आए हमारे पास, फिर उन्होंने डेमो दिख-, डेमो दिखाया, फिर हमने ये ख़रीदी।
जी। जी। जी।
ये नाइन एच पी में है और ये करीब करीब छः इंच तक नीचे जुताई करती है गन्ने के बीच में।
जी। जी।
पर कूड़ की जो गन्ने से गन्ने की जो दूरी है वो तीस इंच कम से कम चाहिए।
अच्छा।
उस हिसाब से पहले ही रेजर किसानों को सेट करना पड़ता है।
हम्म।
इस उसके बाद से फिर लेबर का खर्चा फिर जीरो हो जाएगा।
अच्छा, जैसे आप कह रहे हैं कि जैसे, अ, खरपतवार जो इतनी ज़्या-, ज़्यादा घास निकल आती है गन्ने में, गुड़ाई में अगर देंगे तो हमें लगता है चार हज़ार जैसे आप बता रहे हैं खर्चा हो जाएगा, लेकिन इसके माध्यम से, अ, ये जो है आपको कॉस्ट नहीं पड़ेगी। तो मिट्टी वगैरह चढ़ाने के लिए तो आपको तो लेबर करना ही पड़ता होगा।
नहीं, ये सर इसमें दूसरी अटैचमेंट लग के कई सारी अटैचमेंट आती हैं, तो दूसरी अटैचमेंट लग के मिट्टी भी चढ़ा देती है गन्ने पे।
अच्छा, मतलब, अ, साथ साथ गुड़ाई भी करती है, अगर मिट्टी लगाना है तो अटैचमेंट चेंज करके जो है हम इसमें मिट्टी भी चढ़ा सकते हैं।
बिल्कुल मिट्टी भी चढ़ा सकते हैं।
जी।
और हम इसमें बीच में जैसे बिजली कम आती है तो खेत को चार हिस्सों में बांटना हो तो ये बीच में मेंढ भी घेर देती है, खेत को चार हिस्सों में बांट देती है।
अच्छा, मेड़ भी बना देती है। जी।
हाँ, वो सारी चीज़ की अटैचमेंट है।
जी, जैसे, अ, बेड वगैरह पे सब्जियों वगैरह की अगर खेती करते हैं तो उसके लिए भी बहुत अच्छा होगा सर, ये
हाँ, बहुत अच्छा है, पर इसमें लाइन से लाइन की दूरी थोड़ा, हाँ,
बरकरार रखनी पड़ती है। जी, अ, जैसे सर इसकी टंकी वगैरह है, अ, इसमें तेल वगैरह जो है कौन सा तेल पड़ता है, डीजल पड़ता है?
इसमें ये डीजल की है, वैसे इन पे पेट्रोल में भी उपलब्ध है। और ये एक एकड़ में दो लीटर डीजल ये खपत करती है और बीस घंटे बाद इसकी सर्विस करनी पड़ती है।
20 घंटे बाद इसकी आ, सर्विस करनी पड़ती है। आप ही सर चलाते हैं या इसको घर के बच्चे वगैरह भी चला सकते हैं?
इसको बच्चे भी चलाते हैं और मैं भी चलाता हूँ और ये बगैर हाथ छोड़ के भी चल जाती है सीधी।
हाथ छोड़ के भी चल जाती है।
हाँ, इसमें कोई जोर नहीं पड़ता।
आ, सर जैसे मान लीजिए जी गन्ने में तो आप वर्क कर ही रहे हैं, हाँ। लेकिन अगर मान लीजिए आप सब्जियों की खेती करते हैं उसमें करना चाहें तो
तो सब्जी सब्जी में भी बहुत बढ़िया कामयाब है, लेबर का खर्चा जीरो हो जाएगा बिल्कुल।
लेबर का खर्चा जीरो हो जाएगा, यानी कि बहुत ही अच्छी। कितने साल हो गए अभी इस मशीन को लिए हुए आपको?
मुझे इसको छः महीने हो गए।
छः महीने हो गए। छः महीने में कितनी समस्याएं आई, आई होंगी अभी तक इस मशीन में?
इसमें जी कुछ समस्या नहीं आई, बस बस तेल पलटी अपना बीस घंटे बाद करते रहो, मोबी ऑयल
अच्छा, मतलब मोबी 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 ऑयल जो होता है उसका जो है पलटी करना होता है।
बस बस बस।
जी, मान लीजिए मान लीजिए सपोज that machine चल रही है, मशीन ही है, इलेक्ट्रॉनिक चीज़ ऐसे बता रहे हैं आप Palwal से ख़रीदे हैं, तो इनको फ़ोन वगैरह आप करते होंगे कि वो कैसे करते हैं?
इन इनकी अगर कोई दिक्कत आ भी जाती है तो इनकी सर्विस बहुत अच्छी है, तुरंत तुरंत ही अपना टेक्नीशियन भेज के और दिक्कत दूर करवा देते हैं।
अच्छा, मतलब जो है यहाँ पे टेक्नीशियन अपना भेज देते हैं और दिक्कत जो होती है वो पूरा दूर करवा देते हैं।
बिल्कुल दूर करवा देते
जैसे सर मैं देख पा रहा हूँ टायर लगा हुआ है अभी तो, लेकिन जब बैक रोटरी चलेगी इसमें तो क्या इसमें आयरन व्हील, लोहे का व्हील लगाते हैं क्या? लोहे का टायर लगाना पड़ता है?
बिल्कुल ये लोहे का टायर भी आता है और ये रबड़ के टायर से भी चलती है, लोहे के से भी चलती है।
जी आ,
कि जैसा आप मर्जी चाहो, अगर ज़्यादा गीला खेत है तो लोहे का लगाना पड़ेगा, सूखा है तो ये भी चल जाएगी।
तो इस तरह की उनके पास और भी मशीनें, अगर कोई और बड़ी मशीन लेना चाहेगा तो वहाँ तो और मिल जाती होंगी।
हाँ, इनके AGRIKUT वालों के पास बहुत कई और और भी साधन है कृषि के, और बारह एच पी की भी है, ये नाइन एच पी की और इससे छोटी भी है।
जी जी, तो मतलब किसान भाई जो हैं इसको जो गन्ना की खेती करते हैं स्पेशल, उनके लिए बहुत अच्छी मशीन है।
उनको ये सबको ले लेनी चाहिए।
जी
अगर नुकसान से बचना है तो क्यों बड़े ट्रैक्टर से अब तक हम जुताई करते थे तो करीब करीब दस परसेंट गन्ना मर जाता था।
जी, दस परसेंट गन्ना खत्म हो जाता था, यानी लेबर अगर गुड़ाई भी करते होंगे तो उनकी गलती से तो वो भी हो जाता होगा कि आ, आ,
हाँ हाँ, कोई ना कोई पेड़ कट भी जाता है फावड़े से।
और बड़े ट्रैक्टर से अगर आप जुताई करेंगे तो बड़े ट्रैक्टर इसमें किस तरीके से चलेगा,
जो आसपास के जो मेंढ के सहारे के जो पौधे हैं वो सब ख़त्म हो जाते हैं।
सारे खत्म हो जाते हैं।
हाँ
लेकिन अभी इसको जब से आपने लिया है काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स है, काफ़ी ज़बरदस्त रिस्पॉन्स है।
बिल्कुल, पैदावार में कम से भी कम बीस परसेंट की बढ़ोतरी हुई है, बीस परसेंट।
बीस परसेंट की बढ़ोतरी। सर अगर मैं बात करूं धान वगैरह में इसमें हम चलाना है कीचड़ बनाने के लिए, तो क्या ये कीचड़ बना सकती है, नहीं बना सकती है?
हाँ, उसमें भी बहुत अच्छे कामयाब है ये।
जी
इसमें बीच में टायर निकल के और जो ब्लेड हैं वो बीच में लग जाते हैं और ये अच्छी तरह मथ देती है खेत को।
जी जी, अच्छी तरह मत देती है।
बिल्कुल मत दे,
बहुत बढ़िया सिस्टम है। तो सर एक चीज़ मैं ये जानना चाहूँगा, इसमें आप बैक रोटरी खोल के ट्रॉली वगैरह लगा के इसे गन्ना वन्ना घर पे लाद के ले जाना चाहें तो ले जा सकते होंगे?
बिल्कुल इसकी ट्रॉली भी है और अपना और ऐसे खाद के कट्टे गिर ले जाओ, घर से आओ और हाँ, और परे थे अपने दो गड़ा घास काटी और वो ट्रॉली में रख के ले आया।
अच्छा, मतलब चारा वारा सब ले जाते हैं इसी से? हाँ, ट्रॉली में रख के लेके चले जाते हैं।
और एक किला जोते आया अपना, एक एकड़ जुताई भी कर ली, खाद भी पहुंच गया और परे थे घास भी आ गई।
म, मतलब आ, काम के काम मल्टी पर्पज मशीन है ये।
मल्टीपर्पज है। हम्म,
तो किसान भाइयों, जैसा कि सर जो बता रहे हैं, काफ़ी ज़बरदस्त मशीन है और किसान हैं, सबसे बड़ी चीज़ है जो किसान से जानकारी मिलती है और आप लोगों के लिए मैं लेके आता रहता हूँ। आप लोग बहुत कमेंट कर रहे थे कि आप किसान के पास जाके वीडियो करिए, तो मैं इधर से निकल रहा था, जैसे मैंने आपको बताया ये बहुत अच्छी गन्ने की खेती करते हैं। आप देख सकते हैं पूरा इनका गन्ना जो है साइड में इन्हीं का पूरा गन्ना है, यहाँ भी, भी है और सर गन्ना यहीं पे है कि और कहीं पे भी है?
हमारे तीन जगह हैं, पाँच पाँच सात सात एकड़।
तीन जगह गन्ना है इनका, सात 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 एकड़ के आसपास गन्ना है। काफ़ी ज़बरदस्त खेती करते हैं। और किसान भाइयों, बैक रोटरी गन्ने के लिए बहुत अच्छी है और ये चीज़ इसमें देखने को मिलता है, जैसे सर बता रहे हैं बैक भी चलती है, सेंटर भी चलती है। आप बेड भी बना सकते हैं, गन्ना की जुताई भी कर सकते हैं। अगर पशुओं का चारा ले जाना है, गन्ना कटाई करके ले जाना है, वो भी सब ले जा सकते हैं अगर ट्राली लगा के, बहुत ज़बरदस्त तरीके से खाद भी आ जाती है।
खाद के कट्टा भी पहुँच जाए जी।
तो किसान भाइयों, इसको आप खरीद सकते हैं। कहाँ से बता रहे थे सर लेने के लिए?
हमने तो सर ये रेलवे स्टेशन Palwal, Palwal शहर है Haryana में, वहाँ इनकी एजेंसी है रेलवे स्टेशन के पास में, तो वहाँ से खरीदी थी हमने।
जी जी जी। तो किसान भाइयों, जैसे कि इन्होंने Palwal से खरीदा, Palwal में, Palwal में बता रहे थे, वहाँ से खरीदा। किसान भाइयों, वहाँ पे आप जाके विजिट कर सकते हैं, वहाँ से आप खरीद सकते हैं। और ये हर एक किसान को खरीदनी चाहिए, क्योंकि बीडर जो होता है मजदूरों को जो आप मजदूरी देते हैं वो ख़त्म कर देता है। तो किसान भाइयों, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूरतमंद किसानों तक पहुंचाएं और वीडियो में कमेंट करके मुझे बताएं कि वीडियो कैसी लगी है। फिर से मिलूंगा एक नई और अच्छी वीडियो लेकर, तब तक के लिए नमस्कार और धन्यवाद।